नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों, स्वागत है आप सभी का GURUJI WORLD exam study platform में। राष्ट्रहित में शिक्षा, this is Dheeraj Dwivedi from GURUJI WORLD। दोस्तों आज की इस वीडियो में भारतीय संविधान यानी indian constitution के टॉप 100 क्वेश्चंस देखेंगे, यानी वो 100 प्रश्न होंगे जो एग्जाम में ट्रेंड करने वाले हैं पूरे एनसीईआरटी बेस्ड पर। हम उम्मीद करते हैं कि आपका आने वाला समय स्वर्णिम हो और पूरी तरीके से आप मेहनत करते रहिएगा। तो वीडियो एंजॉय करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें।
तो चलिए बात करते हैं आज के पहले प्रश्न की। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में निर्वाचन आयोग का उल्लेख है? अनुच्छेद 124, अनुच्छेद 324, अनुच्छेद 320, अनुच्छेद 326। तो ध्यान दीजिएगा, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 324 में जो है निर्वाचन आयोग का उल्लेख किया गया है। बात करते हैं अगले प्रश्न की, निर्वाचन आयोग का अध्यक्ष कौन होता है? तो निर्वाचन आयोग के जो अध्यक्ष होते हैं ये होते हैं मुख्य निर्वाचन आयुक्त जो होते हैं ये निर्वाचन आयोग के अध्यक्ष होते हैं। आपका ऑप्शन नंबर डी सही है। बात करते हैं अगले प्रश्न की, भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति किसके द्वारा किया जाता है? तो भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त की जो नियुक्ति है ये किया जाता है किसके द्वारा? राष्ट्रपति के द्वारा जो है भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति किया जाता है। बात करते हैं अगले प्रश्न की, किस अधिनियम के अंतर्गत बंगाल के गवर्नर जनरल को भारत का गवर्नर जनरल बनाया गया था? तो ध्यान दीजिएगा, 1833 की चार्टर्ड अधिनियम के अंतर्गत जो है बंगाल के गवर्नर जनरल को भारत का गवर्नर जनरल बनाया गया था। दोस्तों अगर अभी तक आप हमसे नए जुड़े हैं, अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे जो भी नोटिफिकेशन या जो भी क्लासेस हमारी आती हैं वो आपको मिल जाएं। और साथ ही साथ दोस्तों क्लास को शेयर करना भी ना भूलें। चलिए बात करते हैं अगले प्रश्न की, भारतीय संविधान का कौन सा प्रावधान दल बदल निरोध से संबंध रखता है? तो ध्यान दीजिएगा, ये 10वीं अनुसूची जो है भारतीय संविधान का जो है दल बदल जो है निरोध से संबंध रखता है। बात करते हैं अगले प्रश्न की, भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? तो भारत के जो प्रथम गवर्नर जनरल थे ये थे Lord William Bentinck. Lord William Bentinck जो थे ये भारत के प्रथम गवर्नर जनरल थे। बात करते हैं अगले प्रश्न की, भारत के प्रथम वायसराय कौन बने थे? Lord Canning, Lord William Bentinck, Sir Dinkar Rao, उपरोक्त में कोई नहीं। तो ध्यान दीजिएगा, लॉर्ड कैनिंग जो है भारत के प्रथम वायसराय बने थे। बात करते हैं अगले प्रश्न की, भारत में आजादी के बाद पहला आम चुनाव कब संपन्न हुआ? तो भारत में आजादी के बाद जो पहला आम चुनाव संपन्न हुआ था यह हुआ था कब? उन्नीस सौ बावन ईस्वी में। बात करते हैं अगले प्रश्न की, संविधान के किस संशोधन द्वारा मतदान की आयु 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर दी गई थी? तो ध्यान दीजिएगा, इकसठवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ नवासी के अंतर्गत मतदान की आयु 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर दी गई थी। बात करते हैं अगले प्रश्न की, भारत का उपराष्ट्रपति किसका प्रतिदिन सभापति होता है? तो भारत का जो उपराष्ट्रपति होता है ये किसका सभापति होता है? ये होता है राज्यसभा का जो है प्रतिदिन सभापति होता है। बात करते हैं अगले प्रश्न की, राज्यसभा की बैठकों का सभापतित्व कौन करता है? तो ये करता है कौन? उपराष्ट्रपति। उपराष्ट्रपति जो है राज्यसभा की बैठकों की सभापतित्व करता है। बात करते हैं अगले प्रश्न की, भारत की संविधान सभा गठित करने का आधार क्या था? भारत की संविधान सभा गठित करने का जो आधार था वो था कैबिनेट मिशन प्लान 1946 जो है भारत की संविधान सभा गठित करने का आधार था। बात करते हैं अगले प्रश्न की, स्वतंत्र भारत की लोकसभा का पहला अध्यक्ष कौन था? तो स्वतंत्र भारत के लोकसभा का जो पहला अध्यक्ष थे वो थे जेबी मावलंकर। जेबी मावलंकर जो है ये स्वतंत्र भारत की लोकसभा के पहले अध्यक्ष थे। बात करते हैं अगले प्रश्न की, भारत का पहला उप प्रधानमंत्री कौन था? तो भारत का जो पहला उप प्रधानमंत्री थे वो थे वल्लभ भाई पटेल। वल्लभ भाई पटेल जो है भारत के पहले उप प्रधानमंत्री थे। बात करते हैं अगले प्रश्न की, भारत के पहले राष्ट्रपति के रूप में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का चुनाव किया गया था। निर्वाचन मंडल द्वारा, भारत की जनता द्वारा, संविधान सभा द्वारा, संसद द्वारा। तो ध्यान दीजिए, भारत के पहले राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का जो चुनाव किया गया था ये संविधान सभा द्वारा किया गया था। किसके द्वारा? संविधान सभा द्वारा डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का चुनाव किया गया था। बात करते हैं अगले प्रश्न की, हमारा राष्ट्रगान पहली बार कब और कहां गाया गया था? तो हमारा राष्ट्रगान जो है पहली बार 27 दिसंबर 1911 को कलकत्ता में कांग्रेस के अधिवेशन में गाया गया था। कहां पे? कांग्रेस के अधिवेशन में 27 दिसंबर 1911 को कलकत्ता में गाया गया था। बात करते हैं अगले प्रश्न की, उपराष्ट्रपति के कार्यकाल की अवधि कितने वर्ष की होती है? तो उपराष्ट्रपति के जो कार्यकाल की अवधि होती है ये होती है कितना? पांच वर्ष। पांच वर्ष जो है उपराष्ट्रपति के कार्यकाल की अवधि मानी गई है। बात करते हैं अगले प्रश्न की, भारत के उपराष्ट्रपति बनने के पूर्व डॉक्टर एस राधाकृष्णन द्वारा धारित पद क्या था? तो भारत के उपराष्ट्रपति बनने के पूर्व डॉक्टर एस राधाकृष्णन द्वारा जो धारित पद था वो था सोवियत संघ के राजदूत के रूप में इसके पहले थे। बात करते हैं अगले प्रश्न की, भारत के उपराष्ट्रपति का अभियोग किसके द्वारा लगाया जाता है? तो भारत के उपराष्ट्रपति का जो अभियोग है ये लगाया जाता है किसके द्वारा? राज्यसभा के द्वारा। किसके द्वारा? राज्यसभा के द्वारा जो है भारत के उपराष्ट्रपति का अभियोग लगाया जाता है। बात करते हैं अगले प्रश्न की, लोकसभा में विपक्षी दल होने के लिए उसके पास न्यूनतम कितने सांसद लोकसभा में होने चाहिए? तो ध्यान दीजिएगा, लोकसभा में विपक्षी दल होने के लिए कम से कम 55 जो है सांसद लोकसभा में होने चाहिए। बात करते हैं अगले प्रश्न की, लोकसभा का सत्र एक वर्ष में न्यूनतम कितनी बार बुलाया जाता है? तो लोकसभा का जो सत्र है एक वर्ष में न्यूनतम दो बार बुलाया जा सकता है। आपका ऑप्शन नंबर ए सही है। बात करते हैं अगले प्रश्न की, शून्यकाल क्या है? तो शून्यकाल जो है ये क्या है? जब सदन में अति महत्वपूर्ण मामलों पर विचार होता है उसी को हम क्या कहते हैं? शून्य काल। बात करते हैं अगले प्रश्न की, संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक को भेजा गया विधेयक का पारित होना होता है। तो संसद के दोनों सदनों के संयुक्त की बैठक को भेजा गया विधेयक जो है ये उपस्थित सदस्यों के आधार पर बहुमत से पारित होना होता है। बात करते हैं अगले प्रश्न की, लोकसभा के किसी सदस्य की सदस्यता कितने दिनों तक लगातार अनुपस्थित रहने पर समाप्त हो जाती है? तो ये होता है दो माह। दो माह पे जो है लोकसभा के किसी सदस्य की सदस्यता अगर अनुपस्थिति है तो उनकी सदस्यता जो है समाप्त कर दी जाती है। आपका ऑप्शन नंबर बी सही है। बात करते हैं अगले प्रश्न की, भारत में दल रहित लोकतंत्र का प्रस्ताव किसने रखा? भारत में दल रहित लोकतंत्र का जो प्रस्ताव रखा था जयप्रकाश नारायण ने। किसने? जयप्रकाश नारायण ने भारत में दल रहित लोकतंत्र का प्रस्ताव रखा था। बात करते हैं अगले प्रश्न की, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने संविधान का हृदय और आत्मा किसे कहा है? तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने संविधान का हृदय और आत्मा जो है संवैधानिक उपचारों का अधिकार जो है इसको इन्होंने हृदय और आत्मा कहा है। बात करते हैं अगले प्रश्न की, संसद के केंद्रीय कक्ष में संविधान सभा की पहली बैठक कब हुई थी? तो संसद के केंद्रीय कक्ष में संविधान सभा की जो पहली बैठक हुई थी यह हुई थी 9 दिसंबर 1946 को। कब हुई थी? 9 दिसंबर 1946 को संसद के केंद्रीय कक्ष में संविधान सभा की पहली बैठक हुई थी। बात करते हैं अगले प्रश्न की, संविधान की मसौदा समिति के समक्ष प्रस्तावना किसके द्वारा प्रस्तुत की गई थी? तो संविधान की मसौदा समिति के समक्ष प्रस्तावना जो प्रस्तुत की गई थी वो की गई थी जवाहरलाल नेहरू के द्वारा। किसके द्वारा? जवाहरलाल नेहरू के द्वारा संविधान की मसौदा समिति के समक्ष प्रस्तावना प्रस्तुत की गई थी। बात करते हैं अगले प्रश्न की, भारत की संविधान सभा किसके कहने पर बनाई गई थी? तो भारत की जो संविधान सभा है ये कैबिनेट मिशन के कहने पर बनाई गई थी। बात करते हैं अगले प्रश्न की, भारत संसद के उच्च सदन को किस नाम से जाना जाता है? तो भारतीय संसद के उच्च सदन को जो है राज्यसभा के नाम से जाना जाता है। किस नाम से? राज्यसभा के नाम से भारतीय संसद के उच्च सदन को जाना जाता है। बात करते हैं अगले प्रश्न की, राज्यसभा में सीटों की अधिकतम संख्या कितनी है? तो राज्यसभा में सीटों की जो अधिकतम संख्या है ये 250 है। कितनी? 250 जो है राज्यसभा में सीटों की अधिकतम संख्या मानी गई है। बात करते हैं अगले प्रश्न की, राज्यसभा के लिए राष्ट्रपति द्वारा कितने सदस्यों को मनोनीत किया जाता है? तो राज्यसभा के लिए राष्ट्रपति के द्वारा कुल 12 सदस्यों को मनोनीत किया जाता है। कितने? 12 सदस्यों को राज्यसभा के लिए राष्ट्रपति के द्वारा मनोनीत किया जाता है। बात करते हैं अगले प्रश्न की, राज्यसभा को अस्थायी सदन कहते हैं क्योंकि इसे विघटित नहीं किया जा सकता है, इसलिए राज्यसभा को अस्थायी सदन कहते हैं। बात करते हैं अगले प्रश्न की, राज्यसभा का सभापति कौन होता है? राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, लोकसभा अध्यक्ष। तो राज्यसभा का जो सभापति होता है वो होता है उपराष्ट्रपति। उपराष्ट्रपति जो है राज्यसभा का सभापति होता है। बात करते हैं अगले प्रश्न की, राज्यसभा को भंग करने का अधिकार किसे प्राप्त है? उपराष्ट्रपति को, राष्ट्रपति को, सर्वोच्च न्यायालय को, इनमें से कोई नहीं। तो ध्यान दीजिएगा, राज्यसभा को कभी भी भंग नहीं किया जा सकता। तो आपका ऑप्शन नंबर डी सही है, इनमें से कोई नहीं। बात करते हैं अगले प्रश्न की, राज्यसभा का सदस्य बनने के लिए उम्मीदवारों की न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? तो राज्यसभा का जो सदस्य बनने के लिए उम्मीदवारों की न्यूनतम आयु होनी चाहिए कितनी? तीस वर्ष। तीस वर्ष जो है राज्यसभा के सदस्य बनने के उम्मीदवारों की न्यूनतम आयु होनी चाहिए। बात करते हैं अगले प्रश्न की, राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? तो राज्यसभा के सदस्यों का जो कार्यकाल होता है ये छह वर्ष का होता है। कितने? छह वर्ष जो है राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल होता है। बात करते हैं अगले प्रश्न की, संसद के दो सत्रों के बीच की अवधि कितने माह से अधिक नहीं होनी चाहिए? तो संसद के दो सत्रों के बीच की जो अवधि है ये छह माह से अधिक नहीं होनी चाहिए। आपका ऑप्शन नंबर बी सही है। बात करते हैं अगले प्रश्न की, लोकसभा के निर्वाचित सदस्यों की अधिकतम संख्या कितनी हो सकती है? तो लोकसभा के निर्वाचित सदस्यों की अधिकतम संख्या जो है ये 550 हो सकती है। कितनी? 550 जो है लोकसभा के निर्वाचित सदस्यों की अधिकतम संख्या हो सकती है। बात करते हैं अगले प्रश्न की, वर्तमान में उच्चतम न्यायालय में कितने न्यायाधीश हैं? तो वर्तमान में उच्चतम न्यायालय में कुल 34 न्यायाधीश हैं। कितने? 34 न्यायाधीश जो है वर्तमान में उच्चतम न्यायालय में हैं। बात करते हैं अगले प्रश्न की, संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष कौन थे? तो संविधान सभा के जो अस्थायी अध्यक्ष थे ये थे सच्चिदानंद सिन्हा। सच्चिदानंद सिन्हा जो है संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष थे। बात करते हैं अगले प्रश्न की, संविधान सभा के संवैधानिक सलाहकार कौन थे? तो संविधान सभा के जो संवैधानिक सलाहकार थे ये थे वनेगल नरसिंह राव। वनेगल नरसिंह राव जो है संविधान सभा के संवैधानिक सलाहकार थे। बात करते हैं अगले प्रश्न की, भारतीय संविधान सभा की संघीय शक्ति समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो भारतीय संविधान सभा के संघीय शक्ति समिति के जो अध्यक्ष थे ये थे पंडित जवाहरलाल नेहरू। पंडित जवाहर पंडित जवाहरलाल नेहरू जो है भारतीय संविधान सभा के संघीय शक्ति समिति के अध्यक्ष थे। बात करते हैं अगले प्रश्न की, संविधान निर्मात्री सभा में झंडा समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो ये थे कौन? जेबी कृपलानी। जेबी कृपलानी जो है झंडा समिति के अध्यक्ष थे। बात करते हैं अगले प्रश्न की, भारतीय राष्ट्रीय ध्वज तिरंगा का डिजाइन किसने तैयार किया था? तो ये तैयार किया था किसने? पिंगली वेंकैया ने। पिंगली वेंकैया ने जो है राष्ट्रीय ध्वज तिरंगा का डिजाइन तैयार किया था। बात करते हैं अगले प्रश्न की, भारतीय संविधान के निर्माण में कुल कितने समय लगे थे? तो भारतीय संविधान के निर्माण में कुल जो समय लगे थे दो वर्ष ग्यारह महीने अठारह दिन जो है भारतीय संविधान के निर्माण में कुल समय लगे थे। बात करते हैं अगले प्रश्न की, निम्नलिखित में से किस तिथि को भारतीय संविधान लागू किया गया था? तो भारतीय संविधान जो लागू किया गया था 26 जनवरी 1950 को जो है भारतीय संविधान लागू किया गया था। बात करते हैं अगले प्रश्न की, विश्व का सबसे बड़ा लिखित एवं सर्वाधिक व्यापक संविधान किस देश का है? फ्रांस, यूएसए, भारत, कनाडा। तो विश्व का जो सबसे बड़ा लिखित संविधान और सर्वाधिक व्यापक संविधान है वो किसका है? भारत का। आपका ऑप्शन नंबर डी सही है। बात करते हैं अगले प्रश्न की, भारतीय संविधान ने भारत को किस प्रकार वर्णित किया है? तो भारतीय संविधान ने भारत को जो है एक राज्यों का संघ कहा है। क्या कहा है? एक राज्यों का संघ। बात करते हैं अगले प्रश्न की, राजनीति के निर्देशक सिद्धांत किस देश से लिया गया है? तो ये लिया गया है आयरलैंड से। आयरलैंड से जो है राजनीति निर्देशक सिद्धांत जो है लिया गया है। दोस्तों फिर से कहना चाहेंगे, अगर आप हमसे अभी नए जुड़े हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ ही साथ क्लास को शेयर कर दें और आपको क्लास कैसी लगी ये कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताएं। चलिए बात करते हैं अगले प्रश्न की, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में धर्मनिरपेक्ष शब्द निम्नलिखित में जोड़ा गया। तो भारतीय संविधान की प्रस्तावना में जो धर्मनिरपेक्ष शब्द है ये जोड़ा गया था बयालीसवां संविधान संशोधन में। कब? बयालीसवां संविधान संशोधन में जो है धर्मनिरपेक्ष शब्द जो है जोड़ा गया था। बात करते हैं अगले प्रश्न की, हमारे संविधान में मूल अधिकार कहाँ के संविधान द्वारा प्रेरित है? तो ये है कहाँ के संविधान द्वारा? संयुक्त राष्ट्र अमेरिका के द्वारा। आपका ऑप्शन नंबर ए सही है। बात करते हैं अगले प्रश्न की। भारत के संविधान का ढांचा तैयार करने के लिए संघीय व्यवस्था की योजना किस देश से लिया गया है? तो ये लिया गया कहाँ से? कनाडा से। कनाडा से दोस्तों भारत के संविधान का ढांचा तैयार करने के लिए संघीय व्यवस्था की योजना जो है लिया गया है। बात करते हैं अगले प्रश्न की। संविधान के अंतर्गत भारतीय लोकतंत्र के आदर्शों को हम कहाँ देख सकते हैं? तो संविधान के अंतर्गत जो है भारतीय लोकतंत्र के आदर्शों को हम जो है प्रस्तावना में देख सकते हैं। कहाँ पे? प्रस्तावना। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों, काफी बार ये एग्जाम में पूछा भी जा चुका है, इसे आप नोट डाउन कर लीजिएगा। बात करते हैं अगले प्रश्न की। भारत की संप्रभुता किसमें निहित है? तो भारत की जो संप्रभुता है ये जो है भारत की जनता में निहित है। किसमें? भारत की जनता में जो है भारत की संप्रभुता निहित है। बात करते हैं अगले प्रश्न की। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में देश का कौन सा नाम उल्लेखित है? तो भारतीय संविधान की प्रस्तावना में देश का जो नाम है भारत और इंडिया जो है उल्लेखित है। क्या? भारत और इंडिया भारतीय संविधान की प्रस्तावना में उल्लेखित है। बात करते हैं अगले प्रश्न की। संविधान के उद्देशिका या प्रस्तावना का संशोधन कितनी बार किया गया है? संविधान के उद्देशिका या प्रस्तावना का संशोधन केवल केवल एक बार किया गया है। कितनी बार? एक बार जो है किया गया है। बात करते हैं अगले प्रश्न की। भारत एक धर्मनिरपेक्ष राज्य है, इसका मतलब है कि भारतीय राज्य जो है किसी निश्चित धर्म का समर्थन नहीं करता। आपका ऑप्शन नंबर डी सही है। भारतीय एक धर्मनिरपेक्ष राज्य है, इसका क्या मतलब है? कई बार एग्जाम में पूछा गया है, तो इसका जो अर्थ है कि किसी निश्चित धर्म का समर्थन नहीं करता भारतीय राज्य। बात करते हैं अगले प्रश्न की। पिट्स इंडिया एक्ट कब अस्तित्व में आया? तो ये आया था कब? सत्रह सौ चौरासी में जो है पिट्स इंडिया एक्ट जो है अस्तित्व में आया था। बात करते हैं अगले प्रश्न की। कोलकाता में एक उच्चतम न्यायालय की स्थापना कब की गई? तो कोलकाता में जो उच्चतम न्यायालय की स्थापना की गई थी ये की गई थी सत्रह सौ चौहत्तर में। कब की गई थी? सत्रह सौ चौहत्तर में जो है कोलकाता में उच्च न्यायालय की स्थापना की गई थी। बात करते हैं अगले प्रश्न की। भारत में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के रूप में व्यापार करने कब आए थे? तो ये कब आए थे? सोलह सौ में जो है ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी जो है भारत में व्यापार करने के रूप में आए थे। आपका ऑप्शन नंबर डी सही है। बात करते हैं अगले प्रश्न की। भारतीय संविधान के किस संशोधन अधिनियम द्वारा पंचायती राज व्यवस्था को संवैधानिक दर्जा दिया गया था? तो ये दिया गया था दोस्तों तिहत्तरवें संविधान संशोधन के अंतर्गत जो है पंचायती राज व्यवस्था को संविधान में दर्जा दिया गया था। आपका ऑप्शन नंबर सी सही है। बात करते हैं अगले प्रश्न की।
संविधान की प्रारूप समिति में कुल कितने सदस्य थे? तो संविधान की प्रारूप समिति में कुल जो है सात सदस्य थे। कितने? सात सदस्य जो है संविधान के प्रारूप समिति में थे। बात करते हैं अगले प्रश्न की, मंत्रिमंडल शब्द का उल्लेख किस अनुच्छेद में है? तो मंत्रिमंडल शब्द का जो उल्लेख है ये अनुच्छेद तीन सौ बावन में है। किसमें? तीन सौ बावन में जो है मंत्रिमंडल शब्द का उल्लेख बताया गया है। बात करते हैं अगले प्रश्न की, शोषण के विरुद्ध अधिकार किस अनुच्छेद के अंतर्गत आता है? तो शोषण के विरुद्ध अधिकार जो है अनुच्छेद 23 और 24 में आता है। किसमें? 23 और 24 अनुच्छेद में जो है शोषण के विरुद्ध अधिकार के अंतर्गत आता है। बात करते हैं अगले प्रश्न की, भारत का राष्ट्रपति किस अनुच्छेद के अंतर्गत आता है? तो भारत का राष्ट्रपति जो है अनुच्छेद बावन के अंतर्गत आता है। किसमें? अनुच्छेद बावन के अंतर्गत जो है भारत का राष्ट्रपति आता है। बात करते हैं अगले प्रश्न की, महाभियोग की प्रक्रिया का उल्लेख किस अनुच्छेद में किया गया है? तो महाभियोग की जो प्रक्रिया का उल्लेख है ये अनुच्छेद इकसठ में किया गया है। किसमें? अनुच्छेद इकसठ में दोस्तों महाभियोग प्रक्रिया का उल्लेख किया गया है। बात करते हैं अगले प्रश्न की, भारत के प्रथम आम चुनाव कब हुए थे? तो भारत में प्रथम जो आम चुनाव हुआ था ये हुआ था उन्नीस सौ इक्यावन और बावन के बीच में। बात करते हैं अगले प्रश्न की, भारतीय संविधान भारत का वर्णन किस रूप में करता है? तो भारतीय संविधान जो है भारत का जो वर्णन है ये करता है राज्यों का संघ। राज्यों का संघ के रूप में भारतीय संविधान जो है भारत का वर्णन करता है। बात करते हैं अगले प्रश्न की, भारतीय संविधान में कितनी अनुसूचियां हैं? तो भारतीय संविधान में कुल जो है बारह अनुसूचियां हैं। कितनी? बारह अनुसूचियां जो है भारतीय संविधान में है। बात करते हैं अगले प्रश्न की, भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में कितनी भाषा शामिल है? अठारह, बाईस, सोलह, बारह। तो भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में कुल बाईस भाषा जो है शामिल है। कितनी? बाईस भाषा। आपका ऑप्शन नंबर भी सही है। बात करते हैं अगले प्रश्न की, भारत के वित्त मंत्रालय के परिसर को भी कहा जाता है। तो भारत के वित्त मंत्रालय के परिसर को जो है उत्तरी ब्लॉक कहा जाता है। क्या कहा जाता है? उत्तरी ब्लॉक जो है भारत के वित्त मंत्रालय के परिसर को कहा जाता है। बात करते हैं अगले प्रश्न की, भारत में एकल नागरिकता की अवधारणा अपनाई गई है। तो भारत में एकल नागरिकता की जो अवधारणा अपनाई गई है ये इंग्लैंड से अपनाई गई है। कहां से? इंग्लैंड से अपनाई गई है भारत में एकल नागरिकता की अवधारणा। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों, इसे आप नोट डाउन भी कर लीजिएगा। चलिए बात करते हैं अगले प्रश्न की, भारतीय संविधान में राष्ट्रपति की चुनाव की प्रणाली किस देश से ली गई है? तो भारतीय संविधान में राष्ट्रपति के चुनाव की जो प्रणाली है ये कहां से लिया गया है? ये लिया गया है आयरलैंड से। बात करते हैं अगले प्रश्न की, भारतीय संविधान में समवर्ती सूची किसके संविधान से ली गई है? तो भारतीय संविधान में जो समवर्ती सूची है ये लिया गया है कहां से? ऑस्ट्रेलिया से। ऑस्ट्रेलिया से जो है भारतीय संविधान में समवर्ती सूची जो है लिया गया है। बात करते हैं अगले प्रश्न की। भारतीय संविधान में संशोधन का प्रस्तावना किस देश के संविधान से लिया गया है? तो ये लिया गया है कहां से? दक्षिण अफ्रीका से जो है भारतीय संविधान में संशोधन का प्रस्तावना जो है लिया गया है। बात करते हैं अगले प्रश्न की। 1936 में किस व्यक्ति ने वयस्क मताधिकार के आधार पर संविधान सभा के गठन करने की मांग की थी? तो ये किया था किसने? जवाहरलाल नेहरू ने जो है वयस्क मताधिकार के आधार पर संविधान सभा के गठन करने की मांग की थी। आपका ऑप्शन नंबर सी सही है। बात करते हैं अगले प्रश्न की। संविधान सभा के गठन की मांग सर्वप्रथम अठारह सौ पंचानवे में किसके द्वारा प्रस्तुत की गई थी? तो किया गया था बाल गंगाधर तिलक के द्वारा। संविधान सभा के गठन की मांग सर्वप्रथम अठारह सौ पंचानवे में प्रस्तुत की गई थी। बात करते हैं अगले प्रश्न की। संविधान सभा में विभिन्न प्रांतों के लिए दो सौ बानवे सदस्यों का निर्वाचन होना था, इसमें से कांग्रेस के कितने प्रतिनिधित्व निर्वाचित हुए थे? तो कांग्रेस के जो प्रतिनिधित्व निर्वाचित हुए थे वो कितने हुए थे? 208। बात करते हैं अगले प्रश्न की। संविधान सभा में देसी रियायतों के लिए कितने प्रतिनिधि थे? तो संविधान सभा में देसी रियायतों के लिए जो प्रतिनिधि थे ये थे कितने? 70 प्रतिनिधि। 70 प्रतिनिधि जो है संविधान सभा में देसी रियायतों के लिए थे। बात करते हैं अगले प्रश्न की। विधानसभा में किस देसी रियासत के प्रतिनिधि ने भाग नहीं लिया था? तो विधानसभा में जो है देसी रियासत के प्रतिनिधि में हैदराबाद ने भाग नहीं लिया था। आपका ऑप्शन नंबर सी सही है। बात करते हैं अगले प्रश्न की। बी आर अंबेडकर का संविधान सभा में निर्वाचन कहां से हुआ था? तो बी आर अंबेडकर का संविधान सभा में जो निर्वाचन हुआ था ये कहां से हुआ था? पश्चिम बंगाल से। आपका ऑप्शन नंबर ए सही है। बात करते हैं अगले प्रश्न की। संविधान सभा का प्रथम अधिवेशन कहां हुआ था? तो संविधान सभा का जो प्रथम अधिवेशन हुआ था ये कहां हुआ था? दिल्ली में। दिल्ली में जो है संविधान सभा का प्रथम अधिवेशन हुआ था। बात करते हैं अगले प्रश्न की। ग्यारह दिसंबर 1946 को किसे जो है संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष चुना गया था? तो ये चुना गया था किसे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को। आपका ऑप्शन नंबर बी सही है। बात करते हैं अगले प्रश्न की। संविधान सभा में कितने उपस्थित सदस्यों ने संविधान पर हस्ताक्षर किया था? तो कुल कितने सदस्य उपस्थित थे? दो सौ चौरासी सदस्यों ने जो है संविधान पर हस्ताक्षर किया था। बात करते हैं अगले प्रश्न की। रेगुलेटिंग एक्ट कब पारित किया गया था? तो जो रेगुलेटिंग एक्ट है ये पारित कब किया गया था? 1773 में। आपका ऑप्शन नंबर ए सही है। बात करते हैं अगले प्रश्न की। मार्ले मिंटो सुधार बिल किस वर्ष में पारित किया गया था? तो मार्ले मिंटो बिल जो है ये 1909 में पारित किया गया था। कब? 1909 में। बात करते हैं अगले प्रश्न की।
निम्न में से किस देश से भारतीय संविधान ने लिखित संविधान के रूप को प्राप्त किया है? तो ये किया है कहाँ के? यूएस के संविधान से। बात करते हैं अगले प्रश्न की, न्यायपालिका द्वारा बनाए गए कानून को कहते हैं। तो न्यायपालिका द्वारा बनाए गए कानून को क्या कहते हैं? निर्णय विधि। निर्णय विधि किसे कहते हैं? न्यायपालिका द्वारा बनाए गए कानून को निर्णय विधि कहते हैं। बात करते हैं अगले प्रश्न की, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद जो है मुक्त कानून सहायता और समान न्याय प्रदान करता है? ये करता है उनतालीस ए जो है मुक्त कानून सहायता और समान न्याय प्रदान करता है। आपका ऑप्शन नंबर सी सही है। बात करते हैं अगले प्रश्न की, भारतीय संविधान का पहला संशोधन किस वर्ष हुआ था? तो भारतीय संविधान का जो पहला संशोधन है ये हुआ था उन्नीस सौ इक्यावन में। बात करते हैं अगले प्रश्न की, भारतीय संविधान का अनुच्छेद साठ संदर्भित करता है। तो भारतीय संविधान का अनुच्छेद साठ जो है ये राष्ट्रपति की शपथ की बात करता है। किसकी? राष्ट्रपति की शपथ की बात कौन करता है? अनुच्छेद साठ। बात करते हैं अगले प्रश्न की, भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीन सौ सत्ताईस से तीन सौ उनतीस निम्न में से किससे संबंधित है? तो ये संबंधित है चुनाव से। बात करते हैं अगले प्रश्न की, निम्नलिखित में संशोधन में से किस भारत का लघु संविधान कहा गया है? तो संशोधन जो है बयालीसवें संविधान संशोधन को भारत का लघु संविधान कहा गया है। बात करते हैं अगले प्रश्न की, किस अनुच्छेद का उपयोग करके भारत के राष्ट्रपति वित्तीय आपातकाल को घोषित कर सकता है? तो ध्यान दीजिएगा, भारत के राष्ट्रपति वित्तीय आपातकाल को जो है अनुच्छेद 360 के द्वारा घोषित कर सकते हैं। बात करते हैं अगले प्रश्न की, शिक्षा को किस संविधान संशोधन के द्वारा राज्य सूची से समवर्ती सूची में लाया गया था? तो ये लाया गया था बयालीसवां संविधान संशोधन के द्वारा। बात करते हैं अगले प्रश्न की, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद संसद को संविधान का संशोधन करने से शक्ति देता है? तो भारतीय संविधान का ध्यान दीजिएगा, अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ जो है ये संविधान को संशोधन करने की शक्ति प्रदान करता है। बात करते हैं अगले प्रश्न की, भारत के संविधान में प्रेस की स्वतंत्रता किस अनुच्छेद के द्वारा सुनिश्चित की गई है? तो भारत के संविधान में प्रेस की स्वतंत्रता जो है ये अनुच्छेद जो है उन्नीस में सुनिश्चित की गई है। बात करते हैं अगले प्रश्न की, राज्य शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? तो राज्य शब्द का जो प्रयोग है वो सर्वप्रथम मैकियावेली ने किया था। यहाँ पे ऑप्शन जो है दोस्तों गलत लग गया है, तो मैकियावेली ने जो है सर्वप्रथम राज्य शब्द का प्रयोग किया था। बात करते हैं अगले प्रश्न की, संविधान की किस धारा के अंतर्गत कोई भी व्यक्ति मूलभूत अधिकारों के हनन का मामला सीधे उच्चतम न्यायालय में उठा सकता है? तो ये उठा सकता है धारा 32 के अंतर्गत। दोस्तों, उम्मीद करते हैं क्लास आपको बहुत अच्छी लगी होगी। अगर आपको इस क्लास की पीडीएफ चाहिए तो गुरुजी वर्ल्ड के टेलीग्राम से जुड़ें। साथ ही साथ दोस्तों, अगर हमसे अभी तक नए जुड़े हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, क्लास को शेयर कर दें। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं अगली क्लास में। जय हिंद, जय भारत।